हाडोती के चोहान नई रियासत बनाई जाती है कोटा रियासत जो की बनाई जाती है सहां जांगे सहायता से माधव सिंग को यहाँ पर अलग से कोटा का शाशक न्युक्त किया जाता है पिर हमने इसको भी अच्छे से कम्प्लीट किया कोटा राज्य जो है 1818 इस्वी की जो संधी होती है उसके बाद जाला जालिम सिंग यह सब कुछ हम पढ़ चुके हैं रिवाइज करें 1818 में जाला जालिम सिंग जो है इनको कोटा का वास्तविक संस्थापक जो है वो निक्त किया जाता है अब इनकी हो जाती है मृत्यू और यहां पर जो है जासन विवस्ता कमजोर पढ़ जाती है तो इनकी मृत्यू के बाद इनका जो पुत्र होता है माधव सिंग इसको कोटा राज्य का प्रशाशक जिक्त किया जाता है 1824 इस्वी के लगवग ठीक है 1823 इस्वी में माधव सिंग का जो पुत्र है मदन सिंग इसको बठाया जाता है यहां पर तो यहां पर उस वक्त कोटा में कौन थे मदन सिंग जब थे तो यहां कोटा में राम सिंग सेकंड थे तो राम सिंग सेकंड अंग्रीजों के साथ हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पर सासन विवस्ता कमजोर पढ़ जाती है जालिम सिंग की मृत्यू के बाद तो अब क्या होता है कि जो राम सिंग सेकंड है और साथ में अंग्रेज इनका मदन सिंग के साथ हो जाती है अनबन और इस वज़े से मतवेद होने के कारण जो राम सिंग है और जो अंग्रेज है वो कोटा राज्य को कोटा राज्य का जो सत्रा परगने है या कहें हम कि कोटा राज्य का एक तिहाई भाग 1837 इसवी में मदन सिंग को दे देते हैं ठीक है और यहाँ पर नए राज्य की अपना होती है और जिसका नाम रखा जाता है जाला वाड ठीक है याद रखना है कंपनी सरकार जो है कोटा से 17 परगने जो है अलग करके जाला मदन सिंग को दे देती है और 1837 में जो है एक नई रियासत बनती है जाला वाड और इसकी राजधानी बनाई जाती है जालरा पा बाद जो नई रियासत बनाई जाती है जालावार प्राचीन समय में मालवा का हिस्सा ही था जालावार ठीक है मालवा का ही हिस्सा था सात्वी सदी में चीनी यात्री वेन सांग ने मालवा और उज्जेन दोनों को अलग अलग बताया ये क्या बोलते हैं ये कहते हैं कि मालवा और उज्जेन मद्यपरदेश के साइड में पढ़ता है जो तो ये दोनों अलग-अलग है कारकोट नगर टोंक से सिक्के मिले थे जिन पर मालवा जय और मालवा गनश्य लिखा हुआ था तो ये चीज जो है थोड़ी सी आपको याद रखनी है कि कहां से पता लगता है कि जालावाड अलग था और कोटा रियासत अलग थी तो सातवी सदी में चीनी यात्री वेन सांग जो है ये मालवा और उज्जेन दोनों को अलग-अलग बताते हैं ठीक है तो हमने देखा कि मालवा जो कि जालावाड का ही हिस्सा था ग्यारवी और बारवी सताबदी के आज पास यहां पर किसका शाशन था परमारों का शाशन था और परमार शाशक नर वर्मदेव और यशो वर्मदेव एबम उनके आठ मंत्रियों का उल्लेक इसमें मिलता है तो ये थोड़ा सा इतिहास है यदि आप याद ना भी रख पाएं तो कोई बात नहीं बालम की रचित रामायन और वेद व्यास रचित महा भारत में भी यहां पर मालवा जाती का उल्लेक विलता है कि यहां पर जो है वो पहले मालवा जाती रहा करती थी तो आठ अप्रेल 1818 जाला मदन सिंग और अंगरीज सरकार के बीच में जो संदी होती है तो यहां मैंने आपको समझा दिया है थोड़ा सा मैप मैं जो है मैं आपको बता देती हूँ कहां पर मालवा था देखिए यह जो आप शेत्र देख रहे हैं तो यह उस समय जो है मालवा के नाम से जाना जाता था तो कहते हैं कि यह जो जाला वर्ड नई रियासत बनी थी तो यह मालवा का ही हिस्सा था ठीक है तो यह आपको याद रखना है किस से अलग होकर बनाया गया कोटा राज्य से अलग होकर जो है जालावर्ट नई रियासत की स्थापना की जाती है यहां हम ये भी कह सकते हैं कि अंग्रेजो द्वारा बनाई गई अंतिम रियासत कौन सी थी जालावर्ट रियासत थी ठीक है सन आपको याद रखनी है 1838 1837 से 1838 है तो कहीं पर आपको 1837 आएगा कहीं पर 1838 याद रखेंगे ये वाली डेट 1838 ठीक है अब बूंदी रियासत कहां है वो यहां पर है कोटा रियासत थोड़ा सा इस के यहां इस साइड देखेंगे तो कोटा रियासत का निर्मान किया गया उसके बाद अंतिम रियासत थोड़ा सा दक्षिर में चले गए तो ये पूरा एरिया जो है वो अब किस नाम से जाना जाता है हाडोती के नाम से जाना जाता है तो चोहानों की वन जो नीव है यहां पर हाडोती शेत्र में भी स्तापित हुई थी कोटा रियासत से 17 परगने जो है जाला वाड को 1838 में 17 रियासत गटित कर दिया गया 17 परगने देकर जाला मदन सिंग जो है इनको जाला वाड का 17 परचाशक बना दिया गया और नई राजधानी जालावाड की राजधानी किसे बनाया गया जालरा पाटन इसको बनाया गया ठीक है जिसको आज हम घंटियों का सहर कहते हैं क्योंकि यहाँ पर मंदिर आपको बहुत मिलेंगे सूर्य मंदिर जो है जालरा पाटन में बहुत मिलेंगे इस वज़े से यहा प्रत्वी सिंग ने अंग्रेजों की सायता की थी तो इस वक्त थोड़े से वीक पड़ गए थे और उनको जो है अंग्रेजों से संथी करनी पड़ी थी ठीक है तो यह अंग्रेजों की सायता करते हैं उसके बाद प्रत्वी सिंग यह भी अंग्रेजों की पूरी सायता करते हैं 1866 में जहाला प्रत्वी सिंग द्वारा जहाला वाड में रेल लाइने बिचाने का कारे जो है वो शुरू किया गया इनकी मृत्यू 29 अगस्त 1875 को हो गई थी प्रत्वी सिंग के बारे में देखिए ज्यादा एक्जामिनर फूसता भी नहीं है 1862 में जहालावाड को उत्रा दिकार उत्रा दिकारी गोद लेने का दिकार दिकार दिया गया 1873 में काठीवाल के बढ़वान से बक्त सींग को गोद लिया गया अब इनके जो कोई पुतर नहीं था तो यहाँ पर इन्होंने गोद लिया गोद लियर के सुतंतरता सैनानी तात्य टोपे और अंग्रेजों के वरुद्ध सहायता की आशा से राजिस्थान आकर जहालावाड के सैनिकों को अपनी ओर से मिला कर प्रत्वी सिंग को यहां से भगा दिया जहालावाड पर क्रांतिकारियों का अधिकार हो गया और बाद में अंग्रेजों ने आकर क्रांतिकारियों को खदेडा था आठारा से तावन किरांते में ये बहुत अच्छे से समझ चुके हैं। जालिम सिंग सेकिन ठीक है तो जालिम सिंग प्रथम जो थे उनकी तो म्रत्यू हो गई थी। कौन जालिम सिंग प्रथम जो की 1818 की जो संदी हुई थी तो उसके बाद कोटा के वास्त्विक प्रशाशक बने थे जालिम सिंग प्रथम ठीक है ये है जालिम सिंग सेकंड 21 जून 1876 को राज्य की संपून अधिकारिन को मिल गए उसके बाद देखिए भवानी सिंग 6 फरवर अकाल पड़ा इनकी म्रत्यू 1829 में हो गई थी 1904 में नागदा मतुरा रेल निर्मान का कारे बिना शुल्क भूमी हे तूस जो है इस पर सहवती भी दे गई ठीक है तो ये थोड़ा सा नाम याद रखना है आपको इतना जादा इंपॉर्टेंट नहीं है उसके बाद देख चरण में बिजली की विवस्ता की गई इनकी म्रत्यू 1923 में हो गई थी राजिंद्र सींग के बाद जो है वो हरिश्चंद्र हैं और ये जहालावाड के लोगप्रियश आशक बने थे राजिस्थान के एकी करण के दूसरे चरण में बांस वाड़ा ढूंगरपूर किसंग प्रतापगड टॉंक शहापुरा वकुंबलगड और चीफ शीप के साथ जहालावाड को मिलाकर राजिस्थान संग का गठन किया गया एक ही करण के बाद जहालावाड को जो है वो नया जुला बना दिया गया था ठीक है तो जन्पद जहालावाड मारवाड के पठार में बसा क्या था एक जन्पद था जन्पद के अंदर जो है वो जहालावाड और जहालापाटन दो परेटन इस्थल है ये भी याद रफना है ठीक है लोग जो है यहाँ पर देखने के लिए आते हैं इन दो शहरों की स्थापना ठारवी सताबदी के अंत में जहालावाड आशा को कब आया ठीक है इतना याद रखना है और ये लाइन आपको याद रखनी है कि जुणवा शहर किसको कहा जाता है जहालावाड और जहालापाटन को ठीक है जहालावाड राजपूतों की सबसे नवीन और अंग्रेजो दारा निर्मित एक मात्र जो है रियासत थी य कुछ ये इंपोर्टन है हो सकता है एक्जामिनर की नजर जो इस पर पढ़ जाए तो इस तरीके से जहालावाड के चोहन साशकों के बारे में हमने पढ़ लिया है जहालावाड के इतिहास के बारे में हम अच्छे से पढ़ चुके हैं याद रखिएगा यहाँ पर मदन सिं करते हैं इनका कोई पुत्र नहीं था ठीक है तो उत्रा दिकारी गुद लेने का दिकार जो है इनको प्रदान किया जाता है उसके बाद आते हैं जालिम सिंग सेकिंड जालिम सिंग सेकिंड आते हैं इनको जो है पूरे दिकार दिये जाते हैं राज्ये के फिर जो है आते है भवानी सिंग ठीक है फिर कौन आते हैं भवानी सिंग आते हैं तो इनके समय तो बहुत भेंकर जो है वो अकाल पड़ा था राजेंद्र सिंग है इनके बाद राजेंद्र सिंग के बाद हरिश्चंद्र ठीक है तो ये बहुत ही लोगप्रिय प्रशाशक जो है बने थे हरिश्चंद्र इनके समय में जो है राजिस्थान का जो एक ही करण का दूसरा चरण चल रहा था ठीक है तो कई जो जिले थे वो मिलाए गए थे बांसवाड़ा प्रताबगड टॉंक शाहपुरा कुंबलगड ठीक है इन मिलाकर जो है और जालावाड को भी मिलाकर जो है राजिस्थान शंग का निर्मान यह आ गया था तो इस तरीके से हम लोग ने जालावाड का इतिहास जाना अब एक छोटा सा टॉपिक है सहायक संधियों से संबंदि थोड़ा सा हम उसको भी देख लेते हैं उसके बाद देखिए सहायक संधियों के बारे में हम पढ़ते हैं बहुत ही शौट में यहां हम समझेंगे जो भी आपके एक्जाम के लिए important रहेगा ठीक है क्योंकि हर चीज हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि क्यों जो है मराठों का यहां पर प्रवेश होता है किस तरीके से मुगल सत्ता जब धीरे धीरे समाप्त हो रही थी औरंग जेव की मृत्यू के बाद उसके बाद मराठे देखते हैं यहां पर कोई नहीं है और हमारा आदिपत्ते हो सकता है धीरे धीरे धन लूटने की लाल सा और यहां की जो पाशक जो हैं वो कमजोर पड़ गए थे कमजोर पड़ने के साथ साथ जो है इनके आपस में क्या हो रहे थे कले भी हो रहे थे उत्रादिकार के लिए जो है लडाईयां भी हो रही थी ठीक है जैपुर उत्रादिकार जो युद्ध हमने देखा था तो यह सबसे बड़ा का जाती है उत्तरादिकार संगर्च होता है और इस वजए से ये लोग किसका सहारा लेते हैं माधव सिंग और इस्वरी सिंग ये सहारा लेते हैं मराठों का और तो मराठों को जो है वो यहां पर गुसने का अफसर पूरी प्रेके से मिल जाता है तो इसी लिए मराठों से बचन जो है पहली बार धन लूटा था मराठों का हस्तशेब जो है सर्वबर्थम बूंदी राजे में 1734 इसवी में मराठा, मलहा और राव होलकर के द्वारा किया गया था तो यह सब कुछ हम पढ़ चुके हैं यहाँ पर हम कुछ important date जो है वो याद करने कोशिश करेंगे और उस समय जो शाशक कौन थे वो आपको याद करना है ठीक है कुछ भी extra नहीं याद करेंगे राजेस्थान में कमिशनरी व्यवस्था गवर्नर जनरल लॉर्ड विलियम बेंटिंग के समय 1832 इसवी में हुई अजमेर में AGG is into Governor General इसका कार्याल है जो है स्थापित हुआ 1845 इसवी में AGG का कार्याल है जो है वो अजमेर वा कहां पर ट्रांसफर किया गया माउंट आबू इस्थानतरित किया गया ठीक है और प्रत्थम जो जी बनाये गए लोकेट को बनाया गया तो कमपनी द्वारा जो है वो राजपूत राज्यों के साथ 29 सितंबर 1803 इसवी में मेत्री संधी की गई कि हम तुम्हारी साहता करेंगे ऐसा अंग्रेजों ने विश्वास दिलाया मराथों से जो हम पूरी तरीके से तुम्हारी साहता करेंगे तो पहली संधी जो है वो भरतपूर के राजा रणजी सिंह के साथ हुई किसके साथ हुई? याद रखना है बहुत ज़्यादा important line है कि सबसे पहली संधी जो है भरतपूर के जो शाशक है रणजी सिंग के साथ हुई कमपनी के द्वारा राजपूत राज्यों के साथ 1818 की जो है साहयक संदी हुई और जनक कौन है साहयक संदी के लौड वैलिजली है तो ये सब चीजें हम पढ़ चुके हैं थोड़ा सा रिवाइज ही हो जाएगा कि कमपनी के द्वारा राजपूत राजज्यों के साथ जो 1818 की साहयक संदी हुई थी तो इसके जनक कौन है लौड वैलिजली है 1817 से 1823 इस्वी में लौड हैंस्टिंग ने साहयक संदी का कारे जो है चॉल्स मैट कॉफ को सौप दिया और सहयक संदी करने वाला जो प्रथम राजपूत राजज्य था वह था करॉली और अंतिम राजपूत राज्य बना शिरोही पूर्ण सर्तों सहित सहयक संदी करने वाली प्रथम रियासत कौन बनी थी कोटा रियासत तो बनी थी ठीक है तो ये चीज हम सबसे पहले पढ़ चुके थे कोटा बूंदी जालावार हमने पढ़ा 1818 की जो संदी होती है जाला जालिम सिंग और अंग्रेजों के बीच में होती है यहाँ पर और दो शर्तें जालिम सिंग के द्वारा रखी भी जाती है इस चीज को हम पढ़ चुके हैं उसके बाद जो है 10 अपरेल 1838 इस्वी में नई रियासत कोटा से अलग होकर जालावार बनाई जाती है यहाँ पर संदी जो है जाला मदन सिंग के साथ में की जाती है ठीक है तो यहाँ पर जो है जालावार राज्य की स्थापना हो जाती है 1838 इस्वी में और इस प्रकार जालावार राजिस्थान की क्या बन जाती है नवीन तम राजधानी बनाई जाती है तो चलिए इस map के दोरा आप देख लीजिए, सभी जो है वो mention कर दिये हैं कि किस रियासत ने कब संधी की थी, ठीक है, तो आपको जो है ये चीज याद करनी है, बहुत बहुत ज़्यादा important है, एक question आपको exam में जो है यहां से मिल ही जाएगा, तो यहां पर जो है अजमेर जो 1818 को संधी की थी, जगस सिंग 2nd के समय, करॉली रियासत 9 नवंबर 1817 को की थी, हरबक्ष पाल थे समय प्रशाशक, कोटा में जो संधी करते हैं 26 दिसंबर 1817 को, तो इस समय उमेद सिंग प्रथम जो है यहां पर नए प्रशाशक थे, ठीक है, उसके बाद बूंदी रियासत जो है, इसके द्वारा संधी की जाती है, तो यहां पर जो प्रशाशक है, इस वक्त विश्नु सिंग है, 10 अपरेल 1818 को, 17 नवंबर 1817 को, अमीर खां पिंडाली के द्वारा जो है, टॉंग, इस से रियासत में जो है, संधी की जाती है, तो हम जो पढ़ रहे हैं, यह 18178 की जो संधी है, यह हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, यही आपको याद रखनी है, तो 22 जनवरी 1818 को, अजीस सिंग और महाराजा भीम सिंग की ओर से, ठीक है, उदैपुर रियासत की संधी होती है, सिरोही के साथ संधी जो है, महाराजा शिफशिंग के द्वारा की जाती है, 11 सितं जनवरी 1823 को, उसके बाद देखिए, जोदपुर रियासत जो है, यहाँ पर संधी महाराजा मांजीं की तरफ से कौन करते हैं, चत्तर सिंग करते हैं, 6 जनवरी 1818 को, जैसल मेर जो रियासत है, मूलरा 2 के समय होता है, 22 जनवर 1818, विका नेर जो रियासत है, यहाँ पर 9 मार जनवर्च 1818 को, सूरत सिंग के द्वारा यहाँ पर संधी की जाती है, ठीक है, और अन्तिम मैंने आपको बता दिया है, कि जाला वार रियासत के साथ संधी होती है, तो इस तरीके से आपको यहाद रखने है, very very important है, यह सभी लाइन है, यहाँ से एक प्रशन जो है, वो इस्तशेप हो जाता है, जिसकी वजए से राजपूत जो शाशक है, उनकी आंतरिक जो शक्ती थी, वो कमजोर हो जाती है, वो अपनी आंतरिक प्रभु सक्ता जो है, वो खो बैठते हैं, और क्या हो जाते हैं, राजपूत सभी कटपुतली मातर बन जाते हैं, ठीक है, उसके कारण देशी राज्यों की जो आर्तिक इस्तिती बहुत ज्यादा जो है वो वीक पड़ती चली गई अब यहां पर जो है क्या आने लग गया अंग्रेजों के द्वारा जो पास्चाते सिक्षा थी उसका प्रभाव जो है वो अधिक होने लगा आचार विचार जो है उन अधिक आपमान होने लगा ठीक है हस्त शिल्फ जो थी वो नस्ट होने लगी देशी राज्यों की आस्था थी तो ये भी जो है थोड़ी दीरे दीरे समाप्त होने लगी तो जो आम जन थे जन साधरन जो थे तो वो लोग इससे जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान होने लगे और धीरे धीरे जो है वो ये चीज जो है वो आगए जखके किसमें बदल गई 1857 की करांती में बदल गई ठीक है तो राजपूद शाशक ने तो अच्छे काम के लिए ही जो है संधिया की थी ताकि ये लोग जो हमें संद्रक्शन परदान करेंगे लेकिन अंग्रेज जो थे वो इतने चालाग थे कि वो वो बिल्कुल अच्छे से जान गए थे कि राजपूद जो शाशक थे वो अब बहुत कमजोर है यहां पर जो हम अच्छे तरीके से जो है शाशन कर सकते हैं इस तरीके से राजिस्तान में 1857 की करांती स्टार्ट होती है तो यहां पर टॉपिक भी कंप्लीट होता है और अच्छे से आप लोगों ने समझ भी लिया है इसको बार-बार रिवाइस करिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू